दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि एक एग्जिट टेस्ट आया है 24 फरवरी को, जो आप फार्मा काउंसिल ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। एग्जिट टेस्ट है कि कोई भी अब डी Pharmacy कंप्लीट करने के बाद एग्जिट टेस्ट देगा, उसके बाद ही उसको लाइसेंस मिलेगा, उसके बाद ही वो Pharmasist बन पाएगा। पहले ऐसा नहीं था, पहले आप सीधा डी Pharmacy करते थे, रजिस्ट्रेशन कराया करते, लाइसेंस आपको मिलता था और आप Pharmasist बन जाया करते थे। पर अभी क्या-क्या Problems होंगी इस एग्जिट टेस्ट को आने के बाद यूनिवर्सिटीज के लिए, कॉलेजेस के लिए और Students के लिए, उस पर आज हम डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो में। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, हमने कई सारी यूनिवर्सिटीज पर, कई सारे कोर्सेज पर, उनकी मान्यता पर और काफी इंटरनेशनल कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस बनाए हैं और pharmacy के बारे में बहुत बार आपको अपडेट किया है कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के बारे में। अब बात आती है कि एग्जिट टेस्ट तो आ गया, एग्जिट टेस्ट से Students को किन को प्रॉब्लम होगी, सबसे पहले किन Students को प्रॉब्लम होगी पहले आप ये समझिए। जितने भी स्टूडेंट्स शॉर्टकट में डी Pharmacy कहीं से ले लेते हैं या फिर कॉलेज या यूनिवर्सिटी को अटेंड नहीं करते, क्लासेस नहीं लगाते हैं, नॉलेज उनको है नहीं, किसी भी सेटिंग से वो पास कर लेते हैं या किसी भी सेटिंग से उस डिप्लोमा, 2 साल का जो डिप्लोमा होता है, 2 साल का डी Pharmacy कोर्स जो होता है उसको ले लेते हैं, तो उन्हें नॉलेज नहीं है। नॉलेज नहीं है तो एग्जाम्स को अटेंड नहीं कर सकते। एग्जाम अटेंड नहीं कर पाएंगे तो वहां लिखेंगे क्या? मतलब कि जब आप एग्जाम देने बैठेंगे तो वहां आपको 3 पेपर देने होंगे, तीनों पेपर को क्लियर करना अनिवार्य है, जो कि साल में 2 बार पेपर होंगे। हालांकि देखा जाए तो डी Pharmacy जितनी भी यूनिवर्सिटीज या कॉलेज करवाते हैं लगभग सभी के अंदर ईयरली मोड चलता है। ईयरली मोड चलता है तो जून जुलाई में कोर्स कंप्लीट होता है, उसके बाद ही जो अगला आएगा आपका, अ, एग्जिट टेस्ट जो आएगा वही आप ज्यादातर लोग अटेंड करोगे। पर आपको नॉलेज नहीं है, थ्योरेटिकल आपने पढ़ा नहीं है, किताबें आपने पढ़ी नहीं है, तो आप उस एग्जिट टेस्ट को क्लियर करने में असमर्थ हो सकते हो। उससे बड़ी प्रॉब्लम किसको आएगी, खास करके उन यूनिवर्सिटीज को, उन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को जिन्होंने अभी तक डी Pharmacy को ही सबसे ज्यादा पैसे कमाने का धंधा बना रखा था। मतलब कि टोटल 60 सीट होती है या 120 सीट होती है, पर एडमिशन काउंट करोगे तो वहां आपको 500, 600, 1000, मैंने तो यह भी देखा है कि 1500 तक एडमिशन ले रखे हैं कुछ यूनिवर्सिटी ने, जहां पे आप ही Students ने हम लोगों को अपडेट किया और वो सिर्फ और सिर्फ उनके पास 240 सीटों की ही मान्यता थी। ऐसी भी कुछ यूनिवर्सिटीज हैं। अभी तो यह भी सुनने में आया, जो आप Students ने हमें अपडेट किया, काफी सारी यूनिवर्सिटीज ने जिन्होंने इस तरह से एडमिशंस लिए थे उन लोगों ने अगले रिजल्ट को अपने आप को ही देने से मना कर दिया। ऐसी बहुत सारी चीजें अभी आगे आपको देखने को मिलेगी। अगर आपने कहीं से भी डी Pharmacy इस तरह से किया था तो रजिस्ट्रेशन में आपको समस्या बिल्कुल आएगी। दोस्तों, अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो हम एजुकेशनल वीडियोस आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले, और हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को एजुकेशन रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन के बारे में अपडेट रख सके। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।